Welcome back to our channel dear student, मैं Devendra आपके चैनल The Online Basta में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट, आज के वीडियो में हम राष्‍ट्रीय सेवा योजना के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपकी बी और सी परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं। जो प्रमाण पत्र परीक्षा होती है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे, वीडियो को एंड तक देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, राष्‍ट्रीय सेवा योजना में छात्र छात्राओं को स्वयंसेवी के रूप में पंजीकृत करने के मुख्य उद्देश्य क्या है, यानी कि उनको क्यों पंजीकृत किया जाता है, इसका क्या मुख्य उद्देश्य है। तो हमारे पास ऑप्शन है बुद्धिमान बनाना, शारीरिक रूप से स्वस्थ बनाना, आदर्श नागरिक बनाना या परीक्षा पास करने योग्य बनाना। तो इसका जो राइट आंसर है ये है आदर्श नागरिक बनाना, यानी NSS में इसलिए रखा जाता है, NSS में इसलिए स्वयंसेवियों को पंजीकृत किया जाता है कि वो देश के आदर्श नागरिक बन जाएं। तो पहला का इसका जो राइट आंसर होगा सी, आदर्श नागरिक बनाना। आप नोट भी करते रहें। क्वेश्चन नंबर टू है, सशस्त्र झंडा दिवस मनाया जाता है, यानी जो झंडा दिवस है वो कब मनाया जाता है। तो हमारे पास ऑप्शन है सात दिसंबर, दस दिसंबर, पाँच दिसंबर या एक दिसंबर को। तो दो का जो क्वेश्चन नंबर टू है इसका राइट आंसर है ए, सात दिसंबर को, यानी इसका जो राइट आंसर है सी और इसका ए। चलिए क्वेश्चन नंबर हम थर्ड देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, प्रारंभ में राष्‍ट्रीय सेवा योजना को लागू किया गया था, यानी जो शुरुआत में राष्‍ट्रीय सेवा योजना को कहाँ लागू किया गया था, यानी NSS को कहाँ लागू किया गया था, विश्वविद्यालय स्तर पे, माध्यमिक स्तर पे, प्राविधिक स्तर पे या उपरोक्त में से सभी। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट आंसर है वो है ए, विश्वविद्यालय स्तर पे शुरू किया गया था। सबसे पहले विश्वविद्यालय में शुरू किया गया और बाकियों में उसके बाद ही लागू किया गया। चलिए क्वेश्चन नंबर हम फोर देख लेते हैं। माध्यमिक स्तर पर प्रत्येक यूनिट के स्वयंसेवियों के लिए डायरी एवं बैज की व्यवस्था करने का उत्तरदायित्व है, यानी कौन उनको डायरी और बैज की व्यवस्था करेगा। तो इसके लिए हमारे पास ऑप्शन है राज्य संपर्क अधिकारी का, माध्यमिक शिक्षा मंडल या मंडलीय अपर निदेशक माध्यमिक शिक्षा का, जनपद समन्वयक का या कार्यक्रम अधिकारी का। तो इसका जो राइट आंसर है बी, माध्यमिक शिक्षा मंडल या मंडलीय अपर निदेशक का दायित्व है कि प्रत्येक जो स्वयंसेवी को डायरी मिले और बैज मिले। ठीक है, I hope कि आप नोट करते जा रहे होंगे। चलिए हम क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। स्टूडेंट, इससे पहले हम क्वेश्चन नंबर फाइव देखें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अवश्य सब्सक्राइब करें। जो सब्सक्राइब बटन है इस समय आपकी स्क्रीन पे विजिबल है। आप वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। इससे पहले भी हमने कुछ ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन Playlist के रूप में किया है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप वहाँ से भी उसको देख सकते हैं, या कम, फर्स्ट कमेंट में दे रहा हूँ, आप वहाँ से भी उसको चेकआउट कर सकते हैं, जो कि बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों का हमने संकलन किया है। ठीक है, जिससे कि आप अवश्य बी और सी सर्टिफिकेट प्राप्त करें। आप बी और सी सर्टिफिकेट की महत्ता अच्छे से जानते हैं, इसलिए आपने N C, NSS लिया है। ठीक है, आपके, आपके पास या तो एनसीसी होनी चाहिए या तो NSS होना चाहिए, दो में से एक तो होना ही होना चाहिए। ठीक है, ये आपके करियर के लिए बहुत ज़रूरी है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर हम फाइव देख लेते हैं। उत्तराखंड में माध्यमिक स्तर पर राष्‍ट्रीय सेवा योजना प्रारंभ की गई, यानी उत्तराखंड में जो माध्यमिक स्तर है क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ के लिए कब शुरू की गई थी? तो 2003, 2004, 2002 या 2000 में। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो राइट आंसर है डी 2000 में। ठीक है, माध्यमिक स्तर पे टू थाउजेंड में शुरू की गई थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। राष्ट्रीय एकीकरण दिवस मनाया जाता है, यानी जो राष्ट्रीय एकीकरण दिवस है ये कब मनाया जाता है? आपको ये दिवस वाले भी याद कर लेने चाहिए। ठीक है, इसके लिए भी हमने एक वीडियो बनाया है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। ठीक है, अ, हमारे पास जो ऑप्शन है उन्नीस नवंबर को, पाँच सितंबर को, नौ नवंबर को या दस दिसंबर को। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो राइट आंसर है वो है ए नाइनटीन नवंबर को। ठीक है, आप नोट भी करते जाएंगे जैसे जैसे मैं बताते जा रहा हूँ। चलिए क्वेश्चन नंबर हम सेवन देख लेते हैं। जनपद समन्वयक राष्‍ट्रीय सेवा योजना का मुख्य कार्य है, यानी जो जनपद समन्वयक है उसका मुख्य कार्य क्या है? जो NSS के जनपद समन्वयक है उनका मुख्य कार्य क्या है? तो ए हमारे पास कार्यक्रम अधिकारियों का प्रशिक्षण, जनपद स्तर पर कार्यक्रमों का संचालन, निर्देशन, मूल्यांकन एवं निरीक्षण, संस्थावार स्वयंसेवियों का आवंटन या बजट का आवंटन। तो जो समन्वयक है, जनपद समन्वयक है, उनका जो मुख्य काम है वो है, इसका राइट आंसर है बी, जनपद स्तर पर कार्यक्रमों का संचालन, निर्देशन, मूल्यांकन एवं निरीक्षण, ये उनका कार्य है। क्वेश्चन नंबर हम एट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, फाइव सितंबर को, फाइव सितंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। क्या मनाया, पाँच सितंबर को क्या मनाया जाता है? जैसे मैंने इससे पहले भी कहा था कि जो दिवस वाले हैं उनको आप नोट कर लीजिए, कम से कम में चार से पाँच क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, तो आप इनको नोट कर लीजिए, सबको याद कर लीजिए। ठीक है, तो पाँच सितंबर को क्या मनाया जाता है? तो हमारे पास ऑप्शन है राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस, हिंदी दिवस, विश्व पर्यटन दिवस। तो इसका जो राइट आंसर है बी, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन किया जाता है, यानी जो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन कब किया जाता है? तो हमारे पास ऑप्शन है आठ से चौदह जुलाई तक, एक से सात जुलाई तक, उन्नीस से पच्चीस नवंबर तक, एक से सात दिसंबर तक। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो राइट आंसर है वो है ए, आठ से चौदह जुलाई तक हम अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता सप्ताह मनाते हैं। ठीक है, ये आप नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन है, राष्‍ट्रीय सेवा योजना हेतु आवंटित बजट में केंद्र और राज्यों का अंश का अनुपात है, यानी उसमें कितने परसेंट, कितना अनुपात केंद्र देता है और कितना अनुपात राज्य देता है। तो हमारे पास ऑप्शन है नौ अनुपात एक, सात अनुपात पाँच, दो अन, तीन अनुपात दो, एक अनुपात एक। तो इसका जो राइट आंसर है ये है बी।
ठीक है, आप इसको नोट भी करते रहेंगे। इसका भी, इसका ए और नौ का ए और दस का बी, ठीक है, आप नोट करते रहेंगे ए और बी। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर हम इलेवन देख लेते हैं। प्रतिवर्ष 19 से 25 नवंबर तक मनाया जाता है, यानी कौन सा सप्ताह मनाया जाता है 19 से 25 नवंबर तक? हमारे पास ऑप्शन है रक्तदान सप्ताह, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता सप्ताह, राष्ट्रीय युवा सप्ताह, कौमी एकता सप्ताह। तो इलेवन का जो राइट आंसर है डी, कौमी एकता सप्ताह। स्टूडेंट, इस जो मैं ये क्वेश्चन बता पढ़ रहा हूँ और जब उनके ऑप्शन पढ़ रहा हूँ, अगर आप उससे पहले अपनी कॉपी में नोट कर रहे हैं और लास्ट में बताएंगे आपकी आपके कितने मार्क्स आए। अगर हम 40 क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो आप बताएंगे कि आपके 40 में से कितने क्वेश्चन आपको पहले ही आते थे, मेरे बताने से पहले ही आते थे। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 12 देख लेते हैं, इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। निम्नलिखित में से सामाजिक बुराई नहीं है, ध्यान रखिए नहीं है लिखा है, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शन है जातिवाद, आतंकवाद, जनसेवा या बाल श्रम। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, जनसेवा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम थर्टीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारत की पंचवर्षीय प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग प्रत्येक बार आता है। तो हमारे पास ऑप्शन है 1949, 1950, 1951, 1952। तो थर्टीन का जो राइट आंसर है वो है सी, 1951। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर हम फोर्टीन देख लेते हैं। राज्य की राष्ट्रीय सेवा योजना सलाहकार समिति के सदस्य के रूप में नामित किया जाता है। राष्ट्रीय सेवा योजना सलाहकार समिति, ठीक है, तो किसको नामित किया जाता है? हमारे पास ऑप्शन है राज्य स्तर स्तर पर पुरस्कृत स्वयंसेवी को, राज्य स्तर पर पुरस्कृत कार्यक्रम अधिकारी को, राज्य स्तर पर पुरस्कृत जन जनपद समन्वय को, राष्ट्रीय स्तर पर पुरस्कृत कार्यक्रम अधिकारी को। तो फोर्टीन का जो राइट आंसर है वो है डी, राष्ट्रीय स्तर पर पुरस्कृत कार्यक्रम अधिकारी को इसमें नामित किया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हम फिफ्टीन देख लेते हैं। हाँ, मैं थोड़ा एडजस्ट कर लेता हूँ। हाँ, अब आपको दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, राष्ट्रीय सेवा योजना में सर्वोत्कृष्ट कार्य करने वाले स्वयंसेवी को राष्ट्रीय स्तर पर प्रदान किए जाने वाला पुरस्कार क्या है? यानी जो सर्वोच्च पुरस्कार क्या है, जो सबसे अच्छा स्वयंसेवी है उसको राष्ट्रीय स्तर पर कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? हमारे पास ऑप्शन है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार, स्वामी विवेकानंद राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार, महात्मा गांधी पुरस्कार, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार। तो फिफ्टीन का जो राइट आंसर है वो है ए। ये आपको बिल्कुल आता था, बिल्कुल आपने करेक्ट किए। और स्वामी विवेकानंद पुरस्कार कहाँ मिलता है, इसको आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अगर आपको आता है तो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, अगर नहीं आता तो वहाँ पूछेंगे तो मैं वहाँ भी बता दूंगा आपको। ठीक है, आपके जो क्वेश्चन होते हैं उनका सदैव स्वागत होता है, वो चाहे किसी भी विषय के हों, ठीक है, NSS से संबंधित हों या कोई सब्जेक्ट से रिलेटेड हों या कैरियर से संबंधित हों, आपके सभी प्रश्नों का हमेशा स्वागत रहता है।
चलिए क्वेश्चन नंबर हम सिक्सटीन देख लेते हैं। उत्तराखंड में राष्ट्रीय सेवा योजना से संबंधित विषय संवेदना, ये ध्यान रखेंगे क्या है, संवेदना का संबंध है। तो हमारे पास ऑप्शन है टीकाकरण से, रक्तदान से, पोलियो प्रतिरक्षण से या डेंगू की रोकथाम से। तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, रक्तदान से। ठीक है, संवेदना का संबंध किससे है, रक्तदान से है। ठीक है, और इसका ए है, अंतर्राष्ट्रीय इंदिरा गांधी राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार इसका आंसर है। ठीक है, और इसका बी आप नोट भी करते रहें। चलिए क्वेश्चन नंबर हम सेवनटीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, राष्ट्रीय सेवा योजना के बी प्रमाण पत्र हेतु प्रत्येक स्वयंसेवी के लिए न्यूनतम अर्हता क्या है? यानी अगर वो बी प्रमाण पत्र की परीक्षा में बैठ रहा है तो उसके जो न्यूनतम अर्हता है वो क्या है? तुम्हारे पास ऑप्शन है नियमित कार्यक्रम के अंतर्गत 120 घंटे कार्य करना, नियमित कार्यक्रम के अंतर्गत 240 घंटे काम करना, एक सात दिवसीय विशेष शिविर का में प्रतिभाग करना या कक्षा 11 में उत्तीर्ण होना। तो 17 का जो राइट आंसर है वो है ए, नियमित कार्यक्रम के अंतर्गत 120 घंटे उसको कार्य करना ही होगा, तभी जाके वो बी प्रमाण पत्र की परीक्षा में बैठ पाएगा। ठीक है, अगर आपकी नहीं हुई है 120 घंटे तो आप कर लें इसको। ठीक है, तभी आप बी के लिए एलिजिबल होंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम 18 देख लेते हैं। राष्ट्रीय सेवा योजना से संबंधित राष्ट्रीय कार्यक्रम है, यानी इससे राष्ट्रीय कार्यक्रम कौन कौन से? युवा विनिमय कार्यक्रम, गणतंत्र दिवस परेड, राष्ट्रीय एकीकरण शिविर का आयोजन या उपरोक्त सभी। तो 18 का जो राइट आंसर है वो है डी। ये सारे कार्यक्रम क्या है, राष्ट्रीय स्तर के हैं। युवा विनिमय कार्यक्रम राष्ट्रीय स्तर का है, गणतंत्र दिवस पर परेड भी ये राष्ट्रीय स्तर का है, राष्ट्रीय एकीकरण शिविर का आयोजन ये भी राष्ट्रीय स्तर का है। तो ये ये डी वाला इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम 19 देख लेते हैं। स्टूडेंट इससे पहले हम क्वेश्चन नंबर 19 करें, अगर आप क्वेश्चन नंबर 18 तक आपने अपनी कॉपी में नोट कर लिया है और अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 19 देख लेते हैं। राष्ट्रीय सेवा योजना की बी एवं सी प्रमाण पत्र परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए न्यूनतम उत्तीर्णांक है, यानी पास मार्किंग कितनी है। ये मैं शुरू में बता रहा था कि ये जो वीडियो है काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले, जो NSS के जितने भी वीडियो मैंने बनाए हैं ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसलिए महत्वपूर्ण है कि इसमें जो उत्तीर्णांक है इसका परसेंटेज ज़्यादा होता है। सामान्यतः जो आप इलेवन से ट्वेल्थ में गए या टेंथ से इलेवंथ में गए तो उसमें पास मार्किंग कितनी होती, तैंतीस परसेंट होती। लेकिन बी और सी सर्टिफिकेट का जो उत्तीर्णांक है वो कितना है, पचास परसेंट है। यानी आपके जब पचास परसेंट मार्क्स आएंगे तभी जाके आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, अदरवाइज़ आप इसके लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे, आप पास नहीं हो पाएंगे। ठीक है, एलिजिबल तो क्यों नहीं, लेकिन पास नहीं हो पाएंगे आप। ठीक है, तो इसलिए आप सारे क्वेश्चनों को अच्छे से नोट करें। और NSS की तो आप महत्ता आपको पता ही है, अगर आपके NSS की इंपॉर्टेंट नहीं पता है तो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, मैं वहाँ आप आपको इसके बारे में डिटेल में बताऊँगा, या ज़रूरी रहा तो एक नया वीडियो बनाएंगे इसके बारे में, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, फिफ्टी परसेंट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख लेते हैं। विद्यालय यूनिट स्तर पर राष्‍ट्रीय सेवा योजना सलाहकार समिति के सदस्य होते हैं, यानी विद्यालय स्तर पर कौन-कौन सलाहकार समिति के सदस्य होते हैं? चयनित ग्राम का ग्राम प्रधान ये होता है, क्षेत्र ग्राम का सम्मानित एक व्यक्ति ये भी होता है, ये भी बिल्कुल सही है। दो सक्रिय छात्र छात्रा ये भी सही। तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी, उपरोक्त सभी, ठीक है। ये सभी होने चाहिए, ये सारे तीनों ए बी सी ये तीनों इसके सलाहकार समिति के सदस्य होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी। चलिए क्वेश्चन नंबर हम ट्वेंटी वन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, वर्तमान में राष्‍ट्रीय सेवा योजना के रात दिन के विशेष शिविर की अवधि है, यानी जो विशेष शिविर है उसकी अवधि क्या है? रात दिन की, सिर्फ दिन दिन के नहीं, रात दिन वाले की कितनी अवधि है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का जो राइट आंसर है वो है बी, सात दिन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देख लेते हैं। उत्तराखंड के किस जनपद की सीमा उत्तराखंड के सर्वाधिक जनपदों से मिलती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये NSS में ही नहीं, जब भविष्य में आप अन्य प्रतियोगी परीक्षाएं देंगे तो वहाँ भी आपको ये पूछा जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है पौड़ी। ये कितने जिलों से मिलता है? ये सात जिलों से मिलता है, ठीक है। उत्तराखंड का सर्वाधिक जनपदों से मिलने वाले सीमा वाला जिला है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये NSS के लिए नहीं, ये बल्कि जीके के अभी ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप इसको अवश्य नोट कर लें, ठीक है। वैसे याद हो गया होगा, हमने इसके बारे में चर्चा कर ली तो आपको निश्चित रूप से याद हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, उत्तराखंड के किस जनपद में सबसे अधिक विकासखंड है? तो हमारे पास ऑप्शन है देहरादून, पौड़ी, अल्मोड़ा और चमोली। तो इसका भी जो राइट आंसर है वो है पौड़ी। इसमें फिफ्टीन विकासखंड है। आज की डेट में जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तो इसमें पंद्रह ब्लॉक है, ठीक है, और ये सर्वाधिक है। आप बताएंगे कि देहरादून में कितने हैं, अल्मोड़ा में कितने हैं और चमोली में कितने हैं, ठीक है। पौड़ी का तो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, तो आप इसको भी नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, प्रतिवर्ष बाल स्वच्छता सप्ताह मनाया जाता है, यानी बाल स्वच्छता सप्ताह कब मनाया जाता है? तो पंद्रह से बीस अगस्त, दो से सात अक्टूबर, चौदह से उन्नीस नवंबर या एक जनवरी से सात जनवरी तक। तो ट्वेंटी फोर का जो राइट आंसर है वो है सी, चौदह से उन्नीस नवंबर तक। यानी चौदह, चौदह नवंबर को हम क्या करते हैं? बाल दिवस मनाते हैं, और चौदह नवंबर से उन्नीस नवंबर तक बाल स्वच्छता सप्ताह मनाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देख लेते हैं। राष्ट्रीय एकीकरण शिविर में प्रतिभाग करते हैं, यानी जो राष्ट्रीय एकीकरण शिविर है उसमें प्रतिभाग कौन करता है? केवल स्वयंसेवी, केवल कार्यक्रम अधिकारी, केवल कार्यक्रम समन्वयक या उपरोक्त सभी। तो ट्वेंटी फाइव का जो राइट आंसर है वो है ए, केवल स्वयंसेवी उसमें प्रतिभाग करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 26, उत्तराखंड में विश्व प्रसिद्ध नंदा राजजात यात्रा कितने वर्षों बाद आयोजित होती है? यानी कितने वर्षों बाद, हर कितने वर्षों बाद आयोजित होती है? हर 10 वर्ष बाद, हर 12 वर्ष बाद, हर 14 वर्ष बाद या हर 16 वर्ष बाद? तो इसका 26 का राइट आंसर है बी, 12 वर्ष बाद। ठीक है, प्रत्येक 12 वर्ष बाद उसकी यात्रा होती है, नंदा राजजात होती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 27, मजबूत लोकतंत्र सबकी भागीदारी स्लोगन संबंधित है। यानी ये जो मजबूत लोकतंत्र सबकी भागीदारी है ये किससे संबंधित है? तो ये आप अच्छे से जान के हैं, ये मतदाता जागरूकता अभियान से संबंधित है। ठीक है, ये इससे संबंधित है। क्वेश्चन 28, नीली क्रांति का संबंध है, यानी नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो 28 हमारे पास ऑप्शन है दूध उत्पादन से, मत्स्य उत्पादन से, अन्न उत्पादन से या पशुपालन से। तो 28 का जो राइट आंसर है वो है बी, मत्स्य उत्पादन से। दुग्ध उत्पादन से कौन सी क्रांति का संबंध है? तो दुग्ध उत्पादन से श्वेत क्रांति का संबंध है। ठीक है, और अन्न उत्पादन से हरित क्रांति का, और पशुपालन से भी श्वेत क्रांति का। ठीक है, या उसको दुग्ध क्रांति कह सकते हैं या श्वेत क्रांति कह सकते हैं। तो दुग्ध उत्पादन और पशुपालन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ठीक है, और मत्स्य पालन से क्या है? नीली क्रांति का, और अन्न उत्पादन से हरित क्रांति का। तो I hope कि आपने जितने मैंने बताया वो भी नोट किए। ये तो नोट किया ही किया होगा आपने, बाकी भी जो मैंने बताया वो भी आपने नोट के कर लिए होंगे, क्योंकि क्वेश्चन वो भी आ सकता है, अगली बार आ सकता है कि श्वेत क्रांति का संबंध किससे है। ठीक है, या हरित क्रांति का संबंध किससे है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 29 देख लेते हैं। मनोनयन प्रशिक्षण संस्थान यानी ईटीआई का प्रमुख कार्य है। इसका प्रमुख कार्य क्या है? कार्यक्रम अधिकारियों का प्रशिक्षण, सूचनाओं का संकलन, समन्वय और निरीक्षण, संस्थावार स्वयंसेवियों का आवंटन। तो 29 का जो राइट आंसर है वो है ए, कार्यक्रम अधिकारियों का प्रशिक्षण। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 30, गढ़वाल मंडल के अंतर्गत न आने वाला जनपद है। हमारे पास ऑप्शन है हरिद्वार, उधम सिंह नगर, चमोली, उत्तरकाशी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, उधम सिंह नगर। आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि कितने जिले गढ़वाल मंडल के अंतर्गत हैं और कितने जिले कुमाऊं मंडल के अंतर्गत हैं। आप ये कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अगर आपको आता है तो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 31 देख लेते हैं। स्टूडेंट, इससे पहले क्वेश्चन नंबर हम 31 देखें। अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्त, अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करें। जो सब्सक्राइब बटन है इसका मैं आपकी स्क्रीन पे विजुअल है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 31 देख लेते हैं। भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंतर्गत दहेज के कारण मृत्यु होने पर सजा का प्राविधान है? तो इसमें धारा 304 बी, धारा 364।
धारा चार सौ अट्ठानवे ए या उपरोक्त सभी। तो थर्टी वन का जो राइट आंसर है वो है ए, धारा तीन सौ चार बी के तहत इसमें सजा का प्राविधान है। Question thirty two, child labour act 1986 के अंतर्गत खतरनाक समझे जाने वाले कितने प्रकार के रोजगार हैं? ये देख लीजिए, यहाँ पे क्वेश्चन यही है, कितने प्रकार के रोजगार हैं रोजगारों में चौदह साल से कम उम्र के बच्चों के काम करने पे रोक है, यानी कितने खतरनाक, कितने रोजगारों को हमने खतरनाक समझ दिया। तो हमारे पास ऑप्शन है सिक्सटी फोर, फोर्टी, टेन या फिफ्टी। तो थर्टी टू का जो राइट आंसर है वो है ए, सिक्सटी फोर। चौंसठ प्रकार के ऐसे रोजगार हैं जो खतरनाक समझे गए हैं और जिनको चौदह साल से कम उम्र के बच्चों को काम करने के लिए वहाँ मनाही है। ठीक है, किसके तहत? 86 का जो चाइल्ड लेबर एक्ट है उसके तहत। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, उत्तराखंड में लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या है तो कितनी है? ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है आपके लिए। तो इसका जो राइट आंसर है लोकसभा के लिए कितने हैं? ये पाँच है। ठीक है, लोकसभा के लिए थर्टी थ्री का जो राइट आंसर है वो है फाइव। पांच लोकसभा यहाँ सदस्य चुने जाते हैं। ठीक है, एमपी चुने जाते हैं। और एम जो एमएलए हैं वो कितने चुने जाते हैं, किनका कितने एमएलए का निर्वाचन होता है, आप ये कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम थर्टी फोर देख लेते हैं। युवा कल्याण एवं खेल मंत्रालय भारत सरकार द्वारा वर्ष 2021 के लिए उत्तराखंड में राष्‍ट्रीय सेवा योजना के संचालन हेतु आवंटित स्वयंसेवियों की संख्या है, यानी 2021 के लिए कितने स्वयंसेवियों की संख्या आवंटित थी? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, 59,100। ठीक है, थर्टी फोर का जो राइट आंसर है वो है ए। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर हम थर्टी फाइव देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? 21 जून, 1 मई, 8 सितंबर या 15 सितंबर को। तो 35 का जो राइट आंसर है वो है ए, 21 जून को मनाया जाता है। ठीक है, ये 21 जून इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन 36, राष्ट्रीय मतदान दिवस मनाया जाता है 1 अक्टूबर को, 1 दिसंबर को, 2 अक्टूबर को, 9 नवंबर को। तो 36 का जो राइट आंसर है वो है ए, 1 अक्टूबर को। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम 37 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 है, उत्तराखंड में मैती आंदोलन के प्रणेता कौन है, यानी किनके द्वारा मैती आंदोलन शुरू किया गया है? तो मेरे पास ऑप्शन है डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी, श्री सुंदरलाल बहुगुणा, श्री कल्याण सिंह रावत, श्री चंडी प्रसाद भट्ट। तो इसका जो राइट आंसर है वो है C, Shri Kalyan Singh Rawat. Question number thirty eight, रक्तदान करने से, यानी रक्तदान करने से क्या होता है? शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, नई रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है, सर्वधर्म एकता को बढ़ावा मिलता है, या उपरोक्त सभी। तो ये तीनों होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी, उपरोक्त सभी। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर हम 39 देख लेते हैं। उत्तराखंड के किस पर्यावरणविद को वर्ष 2020 यानी 2020 में पद्म भूषण से अलंकृत किया गया था, यानी किसको पद्म भूषण सम्मान प्रदान किया गया है? तुम्हारे पास ऑप्शन है डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी, श्री कल्याण सिंह रावत, बछेंद्री पाल, डॉक्टर योगी एरॉन। तो 39 का जो राइट आंसर है वो है ए, डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी को। ठीक है, इसका राइट आंसर ए है। श्री कल्याण सिंह रावत जी को कब मिला, तो आप इसका कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि उनको कब मिला, या बछेंद्री पाल को कब मिला, ये सब आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 40 देख लेते हैं और ये आज की वीडियो का हमारा अंतिम प्रश्न है। एक स्वस्थ व्यक्ति एक वर्ष में रक्तदान कर सकता है, यानी कितने बार रक्तदान कर सकता है? एक बार, दो बार, तीन बार या चार बार? तो क्वेश्चन नंबर 40 का जो राइट आंसर है वो है डी, चार बार कर सकता है। ठीक है, ये चार बार कर सकता है। इसका जो राइट आंसर है वो है चार बार। तो डियर स्टूडेंट, ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप कि आपने सारे प्रश्न नोट किए हैं। अगर कोई क्वेश्चन आपको कठिन लगा, समझ में नहीं आया, या आपके मन में कोई और प्रश्न है तो आप कमेंट में उसको बताएंगे। आप क्वेश्चन नंबर 40 तक पहुंच गए और अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। आपकी जो आने वाली बी और सी सर्टिफिकेट की परीक्षा है वो अवश्य आप उसमें सक्सेस हो, आप 50% से ज़्यादा मार्क्स अचीव करें और आप उसमें अवश्य सक्सेस हों। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।